नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे। जैसा कि वर्तमान समय में Virtual Reality को लेकर के काफ़ी चर्चाएँ हो रही हैं, जैसा कि सोशल मीडिया से लेकर के समाचार पत्रों तक कहीं ना कहीं Virtual Reality की बात हो रही है। तो ऐसे में आज समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर Virtual Reality है क्या। यह टॉपिक आप सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहें। तो आइए समझते हैं कि what is virtual reality, virtual reality क्या है। जैसा कि Virtual Reality आभासी वास्तविकता है। Virtual Reality एक कंप्यूटर सिस्टम है जिसका प्रयोग काल्पनिक दुनिया को क्रिएट करने के लिए किया जाता है, जिसमें यूजर यह होने का प्रभाव रखता है कि वह इस दुनिया में है तथा उस दुनिया में ऑब्जेक्ट्स को मैनिपुलेट करने की योग्यता और इसके माध्यम नेविगेट करने की योग्यता रखने का एहसास करता है। Virtual Reality का प्रयोग अक्सर थ्री डी वातावरण, उच्च विजुअल, मल्टीमीडिया इत्यादि से संबंधित एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। Virtual Reality आपको कंप्यूटर द्वारा बनाए गए दुनिया में रहने का एहसास कराता है। जैसा कि मान लीजिए कि आप कंप्यूटर पर कार रेस गेम खेल रहे हैं, ऐसे में आपको लगता है कि आप वास्तविक रूप से वहीं चले गए हैं। आपको लगता है कि आप वास्तविक रूप से उस कार को ड्राइव कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, बल्कि वह एक काल्पनिक क्रिया है। Virtual Reality को समझने के लिए सबसे आसान उदाहरण है, जैसे आप मूवी देखने थिएटर में जाते हैं, आपको जब आप मूवी को देखते हैं तो आ-, आपको लगता है कि वह जो भी घटना घटित हो रही है वह वास्तविक में हो रही है, लेकिन प्रायः ऐसा होता नहीं है, बल्कि वह काल्पनिक होता है। लेकिन हमें देखने पर ऐसा महसूस होता है कि वह हमारे सामने ही हो रहा है। Virtual Reality एक कॉन्सेप्ट है जो हमें किसी घटना को वास्तव में होने का आभास कराती है। यह वास्तविकता नहीं होती है, बल्कि यह काल्पनिक होता है। तो, तो आइए समझते हैं कि आखिर Virtual Reality का इतिहास क्या है। Virtual Reality शब्द जेरान ले लियर ने अठारह सौ सत्तासी में बनाया था, जिन्होंने अनुसंधान इंजीनियरिंग के नए विकास उद्योग में अनेक उत्पादों से योगदान दिया। Virtual Reality जो आज हमारे सामने है, उसका विचार सन 1965 के आसपास किया गया था, जब लवान साउथरलैंड ने वर्चुअल अथवा इमेजिनरी संसार के निर्माण के लिए अपने सुझाव प्रस्तुत किए थे। जैसा कि उसके बाद उन्नीस सौ में ऐसे सिस्टम का आविष्कार किया गया जो लोगों के सूचना को थ्री डायमेंशन डिस्प्ले में बांधता था। जैसा कि वर्ष 1970 से 80 के मध्य Virtual Reality की अवधारणा का उपयोग यूनाइटेड स्टेट ने सर्वप्रथम किया था। Virtual Reality एक आभासी वास्तविकता है। आभासी वास्तविकता मीन्स वास्तविक नहीं है बल्कि काल्पनिक है, लेकिन आपको वास्तविकता का आभास कराता है। तो ऐसे में आप लोगों को यह टॉपिक कैसा लगा हमें कमेंट्स के माध्यम से अवश्य बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।